कि इंग्लेंड में कोई कल्च्चर है नहीं मैं एफेंड नहीं करना है 15 बहराति जो इतिहासिक पुरानिक और उसे कल्चर बोलते कल्चर आज कल है नहीं इंडिया में भी बहुत तेज रवतार से गुम हो रहा है कल्चर हम अभी भी है obviously हाँ पर लेकिन actually England में देखा जाए तो आप आज कल बस आधुनिक्ता में सब पड़े हैं और उसमें देखा जाए तो माता पिता को रखना you know family unit होना ये सब बाकी नहीं रहा तो बहुत कम लोग इसमें मानते हैं तो इसलिए हम वापस आते रहते हैं कि कल्चर थोड़ा महसूस हो भारत में actually आकर ऐसे लगता है कि actually अभी भी है कल्चर सो या उसका कोई आप इनलेंड में रहते हैं ऐसा इस मार्टी में क्या है ब्रच की मार्टी में जो आपको बार बार खी चलाता है यहां पर पता यह क्या magic है ठाकुर जी की क्या मतलब you know amazing उनकी कृपा है कुछ ने कुछ तो ही लेकिन यहां पर जैसे हम alive है जान है बहार जाकर यह ब्रिज को छोड़कर ही तुरंथ जो क्या कहते है इतना heaviness फील होता है काल्यूग का प्रभाव बोल सकते हैं आधुनिकता का प्रभाव जो नास्तिकता का प्रभाव है वो इतना we gonna go get you wanna go get a lollipop later उसका प्रभाव बहुत हैवी है तो इसलिए ब्रज की मार्टी में जो आस्तिकता है तापस्या कह से इसही के लिए आते हमें ठाकु जी कि दर्षन हो और यही संसकार और सनातन धर्म का महसूस हो क्योंकि बाहर तो है नहीं हम लेके जाते हैं जितना हो सके उतना और ट्राइ कर रहे हैं कि जारी रखे हैं हमारी परिवार में और बाटे वहां पर भी हम थोड़ा प्रचार करने में कोशिच करते हैं कि थुक रहा है हमारा जो इंचेंट कल्चर है यह वैदिक कल्चर उसका दर्स नो कंपरिसन उसके लिए कोई क्या कहते हैं सबस्टिट्यूट नहीं है हम वेस्टन कल्चर को फॉलोग नियमा में पूरते हैं उसके में फंट है धनलगrabi अधरा नियमार कग भिग्ठ्व सबस्ट मतलबença हमारा क्यों फांदीव यहां प taper उख फेनकर पूरा दिन लगबब तो यहां पर मन लेकिन वहाँ पर हम साढ़ी पहनते हैं। वह देक कपड़ पहनते हैं। मूसलमान कभी सोचता नहीं किसे बुर्खा पहनूं यहाँ। सshire YouTubers भी पहनूं। इसलिए अर्चेनी भी पहनुत ब्लोटे कि आप लिलगाते हैं। को शो करना अपना आस्ता को दिखाने की क्या जूरत है लेकिन मैं कहते हूं कि अगर कोई पुलिस आफसर हो या कोई आर्मी वाला हो तो गर्व से अपने सारे मेडल्स दिखाता है क्यों कि मैं मैं आर्मी वाला हूं तो हम भगवान के हैं यह उनका चिन्न है उनका मतलब हमने जो समर्पन किया है उनको यह थोड़ा बस हम क्यों ना दिखाएं गर्व से दिखाएंगे कि हम ठाकुजी के हैं उससे मतलब प्रेटेक्शन मिलता है ओनेस्ली मतलब ऐसे सिर्फ दिखावे के लिए नहीं है कि लगाए हूए भगवान हमारे साथ है वो तो है ही हमेशा लेक प्रणकी नेगेटिव था मतलब जो नेगेटिव है वो एनेरजी थोड़ा दूर है तो क्या करती है आप इंगलेंड में क्या काम करते हैं अच्यली पाट टाइम मेरे चार चार बच्चे हैं आज दो है दो घर पर अभी और तो पार्ट टाइम हैं संस्क्रित पढ़ाती ओन के स्कूल में है, वहाँ पर एक कृष्ण आवंती करके लोकल स्कूल है, इंग्लेंड में, और एक्चली सरकारी स्कूल है, सरकार पैसे देती है, लेकिन हिंदू फेथ स्कूल है, तो mostly हिंदूस जाते हैं वहाँ पर, और संस्कृत, योगा, सब वेजटेरियन खाना, अग्यार और सपता है वाँ पर, तो बच्चे लोग नहीं पढ़ते हैं और मुहाँ पढ़ाती है उनके प्रामरी और स्कूल में, प्रामरी स्कूल में, पर्ट जितना हो सके कि उतना गीता पड़ते है भगवद गीता क्लासे एवी डेए वहां पर इन लोगा ग्रूप किया हुआ है बच्छों का और वो रोज भगवद गीता क्लासे में जाता है थोड़ा हिंदी कम समझता है तो मुना कर रहा है तो आपको बजन या को याद है कुछ गा सक्या है बज सॉरी हम थ्याद रखूपतिराघवरा जारा पेटितप वनसी ताराम वाला रखूपतिराघवरा जाराम पेटितप वनसी ताराम जय हो हरे गिए लेकिन उसका क्या फाइदा अगर दिल छोटा हो मन में शांती नहों अंदर सुख नहों रिदय में मतलब प्रेम नहों तो यह एक्चली यह सवारे जो चीज़ें हैं प्रेम और निर्मलता और यह एक्चली सिर्फ भगवान में वो जो हम तपस्या करते हैं दया दान यह सब कॉल्टी इसी तरह सकता यह कल्चर से अबडेक कैसी की सेवा करें थोड़ा हुमिलीटी प्राक्टिस करें नहीं तो फिर यह बड़ी-बड़ी मारते फिर कुछ काम के नहीं इद मन सैंस काम के है लेकिन फिर उसका इस्तमाल दुरृक्योग होगा झाल झाल